नमश्कार स्वागत है आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर सावन का महीना भूले नात कम आना जाता है लेकिन सावन के दोरान पढ़ने वाले मंगलवार का दिन देवी पारवती को भी अत्य नतिप्री है यही कारण है कि इस दिन मा गौरी का व्रत और पूजन किया जाता है और इसे मंगला गौरी व्रत के नाम से जाना जाता है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2022 में मंगला गौरी का व्रत कब है, कब से शुरू और कब समाप्त है साथ ही जानेंगे कि व्रत के नियम क्या है तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब ने किया है तो आगामी ब्रत इवम तेवारों की तित्यों की जानकारी पराप करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए सहाथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तक आपको मेरे वीडियो की नोडिफिकेशन मिलते रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिये तो चली शुकर लेते हैं आज का वीडियो सावन मा के मंगलवार के दिन माता मंगला गौरी की पूजा करने से आविवाहित कन्याओं को मंचाहे वर और विवाहित महिलाओं को सदा सुहागिन रहने का अशिरवात प्रापत होता है यही कारण है कि श्रावन मा के सोमवार के बाद आने वाला मंगलवार भी महतपूर माना जाता है सावन मा में पढ़ने वाले मंगलवार को महिलाएं अखंड सौब भागी का वर्दान प्राप करने के लिए मा मंगला गौरी का विधी विधान के साथ पूजा अर्चना करती है आईए जानते हैं कि मंगला गौरी व्रत के नियम क्या है इस व्रत में केवल एक समय अनिग्रेंट करके पूरे दिन मा पार्विती की आरातना की जाती है मंगला गौरी व्रत पूजा के दौलान सभी वस्तवे सोला की संख्या में होनी चाहिए इसमें सोला मालाय, लौंग, सुपारी, इलाइची, फल, पान, लड़ू, सुहाकी सामगरी, सोला चूणिया और मिठाई मा को अर्पित की जाती है इसके अलावा पाँच प्रकार के सुखे मेवे, साथ प्रकार के अनाज, गेहू, उड़द, मूंग, चना, जौज, चावल और मसूर आधि भी पूजा में होना आवश्यक है पूजा के बाद मंगला गौरी की व्रत कोई कता को सुना या पढ़ा जाता है सावन मा का प्रारम हो रहा है 2022 में 14 जुलाई 2022 दिन गुरुवार को, और समाप्ती हो रही है 12 अगस 2022 दिन शुक्रवार को मेरे वीडियो में अंतर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ